Hello friends, welcome to Studybuzz. जितने भी MBA एस्पिरेंट्स हैं जो next year CAT and non CAT exams के लिए अपीयर करने वाले हैं, ये वीडियो आपके लिए एक कंप्लीट गाइडलाइन हो सकती है। अगर आप फर्स्ट टाइम CAT अपीयर कर रहे हो तो भी आपको इसमें एक पूरा पैटर्न मिल जाएगा किस तरह से अपनी पढ़ाई को प्लान करना है। एंड जिन लोगों को ये रिपीट करना है, भाई आप लोगों के CAT के, जैट, एनमैट, स्नैप, मेजरली जितने एग्जाम्स हैं उनके रिजल्ट्स आ चुके हैं, आपको करंटली पता है आप कहां स्टैंड करते हो। एंड अगर आप ये प्लान आउट कर रहे हो कि मुझे नेक्स्ट ईयर फिर से एग्जाम्स को अपीयर करना है, तो I believe this is the right time कि आपको अपनी preparation बिल्कुल बेसिक से एडवांस लेवल तक की करके नेक्स्ट ईयर अपने ड्रीम स्कोर को अचीव करना चाहिए। तो बहुत ध्यान से वीडियो देख लेना। My name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले एक चीज समझो, सबसे इंपॉर्टेंट है, जितने भी MBA एस्पिरेंट्स हैं उनके माइंड में एक डाउट रहता है, सर हमारे सामने तो सिर्फ CAT ही एग्जाम है, लेकिन इस साल जो एग्जाम्स हुए आप अपने सीनियर से बात करोगे तो आपको पता चलेगा बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जिन्होंने CAT में अच्छा स्कोर किया बट वो जैट में अच्छा स्कोर नहीं कर पाए। बट बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स मिलेंगे जिनका जैट में कंपैरेटिवली कम स्कोर रहा बट CAT में उन्होंने 98, 99 अचीव किया। सिमिलरली ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनका CAT, जैट, आईएफटी खराब हो गया बट एनमैट, स्नैप अच्छा हो गया और अभी वो SIBM, NMIMS target कर रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जब भी आप MBA टारगेट कर रहे हो आपका जो एंड गोल है वो एक टॉप MBA कॉलेज में जाना, वो चाहे किसी भी एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू हो। तो अगर मैं बात करूं, हमारे पास मेजर 8 टू 9 एग्जाम है जो आपको अपीयर करने चाहिए, जिसके बाद आप एक अच्छे MBA कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। तो अगर मैं बात करूं CAT एग्जाम की, तो CAT एग्जाम के थ्रू आप इंडिया के जो प्रीमियर इंस्टीट्यूट है आईआईएम्स उनमें एडमिशन ले सकते हो, आप एफएमएस में एडमिशन ले सकते हो, आप एसपी जैन में एडमिशन ले सकते हो, आप आईआईटीज में एडमिशन ले सकते हो, इसके बाद एमडीआई गुड़गांव में एडमिशन ले सकते हो, इसके अलावा आईएमटी गाजियाबाद हो गया, आईएमआई दिल्ली हो गया, तापमी, तो बहुत सारे ऐसे इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट्स हैं जो CAT का स्कोर एक्सेप्ट करते हैं और उसके बेसिस पे आपको एडमिशन दे देते हैं। उसके बाद जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम है वो है जैट का एग्जाम। जैट एग्जाम के थ्रू आप भाई one of the best MBA college जैसे एक्सएलआरआई जमशेदपुर है वहां एडमिशन ले सकते हो, एक्सएलआरआई दिल्ली में एडमिशन ले सकते हो, एक्सआईएमबी में एडमिशन ले सकते हो। इसके अलावा आप आईएमटी में एडमिशन ले सकते हो, आप आईएमआई में एडमिशन ले सकते हो, गोवा इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट हो गया आपका, ग्रेट लेक्स हो गया, तो बहुत सारे ऐसे टॉप इंस्टीट्यूट्स हैं जो जैट के स्कोर भी एक्सेप्ट करते हैं। सिमिलरली अगर मैं आईएफटी एग्जाम की बात करूं तो इसके थ्रू आप आईएफटी के जो तीन कैंपस है, IFT Delhi, IFT Kolkata and IFT Andhra Pradesh, वहां पे आप एडमिशन ले सकते हो। एनमैट की बात करें तो बहुत सारे कॉलेजेस एनमैट का भी स्कोर एक्सेप्ट करने लगे, जिसमें इनका जो फ्लैगशिप कॉलेज है वो है एनएमआईएमएस मुंबई। उसके बाद आपके सामने कॉलेज आ जाता है तापमी, आपके सामने कॉलेज है केजे सोमाया। तो बहुत सारे टॉप इंस्टीट्यूट है जिसमें आप एनमैट के थ्रू जा सकते हो। स्नैप के थ्रू आप सिम्बायोसिस अम्ब्रेला के अंदर जो कॉलेजेस आते हैं वहां पे आपका एडमिशन हो सकता है। एसआईबीएम पुणे की अगर मैं बात करूं, एससीएमएचआरडी की बात करूं, उसके अलावा भाई अगर आप बात करते हो एसआईबीएम बेंगलोर की, एसआईआईबी की, एसआईओएम की, तो काफी सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं ओवर द इयर्स, जिसमें आपका एडमिशन स्नैप के थ्रू होता है। सीमैट की अगर हम बात करें तो सीमैट के थ्रू आप एक टॉप कॉलेज जैसे जेबीआईएम है, जिसको सीईओ फैक्ट्री भी बोला जाता है, देन आप सिमश्री में जा सकते हो, जो आरओआई के लिए काफी अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा आप गोवा इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट हो गया, ग्रेट लेक गुड़गांव हो गया, देन वेलिंगकर हो गया, इन सब कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हो। देन आप टिस के through Tata institute of social science में एडमिशन ले सकते हो। सीईटी के थ्रू आप महाराष्ट्र के जितने भी कॉलेजेस है वहां पे एडमिशन ले सकते हो, जिसमें आपका जेबीआईएमएस, सिमश्री सारे कॉलेजेस आ जाते हैं। देन एसआरसीसी के थ्रू आप श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्स जो दिल्ली यूनिवर्सिटी का बहुत अच्छा कॉलेज है, आरओआई के लिए काफी स्ट्रॉन्ग कॉलेज है, एसआरसीसी जीबीओ में एडमिशन ले सकते हो। इसके अलावा मैं बात करूं तो और भी एंट्रेंस एग्जाम्स है, जैसे आपके सामने एक्स जीएमटी का पेपर है, जिससे आप जेवियर मतलब एग्जाम में एडमिशन ले सकते हो। आपके सामने माइका का पेपर होता है, जिसके थ्रू आप भाई माइका इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले सकते हो। एंड इसके अलावा आपके सामने एग्जाम होता है पीजीडीबीए का, जिसमें आप भाई एडमिशन ले सकते हो, जो एक कंबाइंड कोर्स है IIM Calcutta, IIT Kharagpur, ISI का। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको एक क्लैरिटी मिल रही है कि अगर आप मेहनत करते हो, एक साल आप तैयारी करते हो, तो यार डेफिनेटली इतने सारे एग्जाम से कोई ना कोई तो आप क्रैक कर लोगे। लेकिन हाँ, ये बात ध्यान रखना कि एफर्ट पूरा डालना पड़ेगा, अपॉर्चुनिटीज आपके सामने बहुत सारे आने वाले। इन सब में से जो सबसे इंपॉर्टेंट एक ड्रीम एग्जाम सबका होता है वो होता है CAT का एग्जाम। तो अगर मैं CAT एग्जाम की बात करूं और पेपर पैटर्न की बात करूं तो लगभग आपके सामने भाई कितने क्वेश्चंस होते हैं, 66 क्वेश्चंस होते हैं एंड 120 मिनट्स का आपका एग्जाम होता है। तो मतलब आपके सामने 1.8 मिनट होता है पर क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए। लेकिन आपको CAT एग्जाम में पूरा पेपर नहीं करना होता। आपके सामने तीन सेक्शन है, Verbal का सेक्शन है, LRDI है, Quants है। Verbal में आपके सामने 24 क्वेश्चन है, जिसमें मेजरली जो क्वेश्चंस होते हैं वो आरसी से होते हैं। उसके अलावा जो आपके टॉपिक्स बनते हैं वो आपके पैरा जंबल्स हो गए, देन आपका पैरा समरी हो गया, उसके अलावा आपका फिल इन द ब्लैंक्स हो गया एंड ऑड वन आउट हो गया। तो इन्हीं में से आपको जो पूरा का पूरा सिलेबस है वो बनता है। अगर मैं बात करूं LRDI की, तो LRDI में आपके सामने 20 क्वेश्चन है, जिसमें आपके भाई टोटल चार सेट्स होते हैं, फाइव क्वेश्चन ईच। तो फाइव क्वेश्चन ईच के मेरे सामने चार सेट बनते हैं, जो आपके डीआई से हो सकते हैं, टेबल्स, केसलेट्स के, अरेंजमेंट के, games and tournament, critical path, ये सब टॉपिक्स आपके देखे जाते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें Quants की, तो Quants में 22 क्वेश्चन है, जिसमें से आपके अराउंड 10 से 12 क्वेश्चन लगभग अरिथमेटिक के रहते हैं। उसके अलावा जो बाकी टॉपिक्स है वो होते हैं algebra, geometry, modern maths and number system. तो इस तरह से आपका पूरा पूरा पेपर डिवाइड रहता है। बहुत सारे बच्चों के माइंड में डाउट होता है, सर CAT में 99 परसेंटाइल अगर हमें अचीव करना है तो उसके लिए हमें भाई 99 परसेंटेज पेपर करना पड़ेगा, विच इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। अगर आपको मैं CAT का एनालिसिस दिखाऊं तो आप यहां पे पूरा का पूरा एक क्लियर पिक्चर ड्रॉ कर सकते हो। CAT 22 की बात करते हैं, CAT 22 में आपको जो मैक्सिमम एग्जाम था वो 198 मार्क्स का था, क्योंकि 66 क्वेश्चन थे, करेक्ट आंसर करने के इंटू थ्री मार्क्स होते हैं और अगर आप गलत करते हो तो माइनस वन होता है। इस साल अगर आपको 99 परसेंटाइल चाहिए थी तो वो आपको 84 मार्क्स में मिल गई थी। 84 आप समझ सकते हो भाई 50 परसेंटेज से भी कम पेपर करने पे आपके भाई 99 परसेंटाइल इस साल आई है। अगर आप 98 परसेंटाइल देखते हो तो 75 मार्क्स पे, 99.5 परसेंटाइल आपकी 92 मार्क्स पे, 95 परसेंटाइल 62 मार्क्स पे। तो इस तरह से आपका पूरा का पूरा इस बार मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल रहा था। अगर आप CAT 21 की बात करोगे तो यहां पे भी आप देख सकते हो 98 marks out of 198, again 50% of the paper था, जिसमें आपकी 99 परसेंटाइल बन गई थी। Then CAT 20 की बात करोगे तो 101 marks out of 220 which is approximate 44 percentage आपकी 99 परसेंटाइल बन गई थी। CAT 2019 जिसमें आपका पेपर 300 मार्क्स का हुआ था 156 marks which is around 52 percent of the paper. CAT 2018 में 154 which is around 51 percent of the paper. तो आप यहाँ पे एक पूरा का पूरा बेंचमार्क बना सकते हो कि अगर आपने 50 परसेंट पेपर सही कर दिया, मतलब अगर आपने हाफ पेपर सही कर दिया, 66 क्वेश्चन में से अगर आपने 33 सही अटेम्प्ट कर दिए तो आप भाई 99 परसेंटाइल की रेंज में पहुँच जाते हो। तो कहने का मतलब यह है कि अगर कोई स्टूडेंट को यह लगता है कि सर मेरा एक टॉपिक वीक है, मेरे को तो ये टॉपिक नहीं आता, मैं कर नहीं पाऊँगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप अपनी स्ट्रेंथ पे अगर प्ले करोगे एंड जो भी आपके वीक एरियाज, आपके पास टाइम बहुत है भाई, नवंबर के लास्ट संडे को आपका एग्जाम होता है तो बहुत टाइम है, अगर आप एफर्ट सही से करते हो तो डेफिनेटली इसी साल आप एग्जाम को क्रैक करके एक ड्रीम MBA कॉलेज में जा सकते हो। क्वेश्चन ये निकल के आता है सर एग्जाम क्रैक कैसे करें, तो भाई फाइव स्टेज प्रोसेस है जिसको आपको फॉलो करना चाहिए। बहुत सारे बच्चे गलती क्या करते हैं, उनको डे वन पे शॉर्टकट्स चाहिए होते हैं, उनको ट्रिक्स चाहिए होती है। भाई शॉर्टकट्स और ट्रिक्स आपको बाद में हेल्प करते हैं, लेकिन जो आपका फर्स्ट स्टेप है वो है बिल्ड योर कॉन्सेप्ट। अगर आपने कॉन्सेप्ट बिल्डिंग नहीं करी है ना, अगर आपने ये नहीं देखा भाई कोई भी चीज कैसे हो रही है, चाहे वो Quants हो, LRDI हो, Verbal हो, अगर आपको उसके पीछे का फाउंडेशन नहीं पता है तो भाई कितनी भी आप शॉर्टकट कर लो, कितने भी ट्रिक कर लो, इस एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाओगे। क्योंकि भाई एग्जाम में अगर थोड़ा सा भी वेरिएशन हो गया तो आप स्टक हो जाओगे। और इसीलिए कहा जाता है कि चाहे Quants हो, LRDI हो, Verbal हो, हर एक चीज का फाउंडेशन डेवलप करो। आपको पता होना चाहिए उसके पीछे क्या क्या कॉन्सेप्ट है, क्या थ्योरम है, क्या प्रॉपर्टी है, किस तरह से क्वेश्चन को अप्रोच करना है। जब आप कॉन्सेप्ट सीख ले तो स्टेप टू आता है प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। हर एक टॉपिक पे टारगेट बना लो, 75 टू 100 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने ही करने हैं। क्वांट में मान लो आपने परसेंटेजेस किया, 75 टू 100 क्वेश्चन करो। सिमिलरली LRDI में लेट्स अरेंजमेंट किया तो भाई अरेंजमेंट के कम से कम 20 से 25 सेट सॉल्व करो ताकि 100 क्वेश्चन के आसपास पहुँच जाओ, क्योंकि हर एक सेट में आपको चार क्वेश्चन मिलेंगे। तो हर एक टॉपिक पे जब आप इतने क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तब जाके आपको फाउंडेशन स्ट्रांग होगी। देन आपका स्टेज थ्री आता है स्पीड बिल्डिंग। यहां पे आप बात करते हो शॉर्टकट्स की। यहां पे आप ये देखो कि कौन कौन से मेथड लगाने से आप क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व कर सकते हो, टाइम टेकन पर क्वेश्चन कैसे हमें रिड्यूस करना है वो इस स्टेज में आपको सीखना है, जहां पे आप elimination technique, substitution method, then आप अप्रोक्सीमेशन अप्रोच को यूज करते हो ताकि आपके जो आंसर्स हैं वो जल्दी निकल पाए। देन आपका फोर्थ स्टेज आता है मॉक्स एंड एनालिसिस। बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, सर हम मॉक्स तो तब देंगे जब हमारा सिलेबस फिनिश रहेगा, और तुम्हारा सिलेबस कभी फिनिश होगा नहीं, मॉक तुम अपीयर करोगे नहीं। तो पॉइंट ये है कहने का कि अगर आपको एक ड्रीम कॉलेज में पहुँचना है तो उस पर्टिकुलर एग्जाम के आपको फुल लेंथ मॉक जैसा आपका एक्चुअल एग्जाम होना है वो अपीयर करना है। बहुत सारे बच्चों के माइंड में यह भी डाउट होता है, सर अगर मेरे मॉक्स में कम नंबर आ गए मैं डीमोटिवेट हो जाऊँगा। अरे भाई एक चीज समझो ना, आपका एंड ऑब्जेक्टिव क्या है? एंड ऑब्जेक्टिव है एग्जाम में अच्छा स्कोर करना। मॉक से तो आप आइडेंटिफाई करोगे आपकी क्या गलतियाँ हो रही है, क्या चीज आपको फिक्स करनी है, कहां पे आप ज्यादा टाइम लगा रहे हो, किस क्वेश्चन को किस तरह से अप्रोच करना था, टाइमर के साथ कैसे डील करते हैं, तभी तो जाके आप एक्चुअल एग्जाम में बेस्ट परफॉर्म कर पाओगे। तो कहने का पॉइंट यह कि हर एक एग्जाम के आपको मॉक्स लगाने हैं। फिफ्थ है ईच एग्जाम का प्लान। आप CAT की तैयारी कर रहे हो, वेल एंड गुड है, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया आपको कम से कम फोर टू फाइव एग्जाम देने चाहिए। तो अगर आप मान लो लेट से कहते हो सर मुझे CAT, XAT, IFT, NMAT appear करना है, उसके अलावा मुझे स्नैप देना है, देन आपको सीमैट देना है। हर एग्जाम में थोड़ा थोड़ा वेरिएशन होता है। जैसे CAT में जीके नहीं आता, बट आपका आईएफटी में, सीमैट में जीके आता है, एनमैट में क्रिटिकल रीजनिंग आता है, जैट में डिसीजन मेकिंग आता है। तो हर एक एग्जाम का क्या प्लान है और उसके फुल लेंथ मॉक्स आपको अपीयर करने हैं। तो ये फाइव स्टेज प्रोसेस आपको फॉलो करना चाहिए। अगर मैं बात करूं सिलेबस की, भाई एग्जाम की पढ़ाई तो कर रहे हो लेकिन सिलेबस तो देख लो। तो Quants की अगर मैं बात करूं तो आपके मेजरली पांच मॉड्यूल्स रहते हैं। सबसे पहला अरिथमेटिक, फिर है नंबर सिस्टम, फिर है ज्योमेट्री, फिर है एल्जेब्रा, एंड then है मॉडर्न मैथ्स। हर एक एग्जाम में क्वांट का यही स्टैंडर्ड सिलेबस है, इन्हीं में से आपका पूरा का पूरा पेपर बनता है। अरिथमेटिक में अगर आप देखोगे तो सारे के सारे time and work, pipes and system, averages, percentages, ratio, profit loss, mixture alligation, simple and compound interest, TSD, ratios, ये सारे टॉपिक रहते हैं। नंबर सिस्टम में fraction, factors, HCF, LCM, divisibility rule, unit digit, last two digit, maximum power, trailing zero, remainder theorems, ये सारे टॉपिक। ज्योमेट्री की अगर हम लोग बात करें तो बेसिक्स आपके जो रहते हैं लाइन वगैरह के कॉन्सेप्ट, एंगल वगैरह के कॉन्सेप्ट, इसके अलावा triangle, circles, quadrilaterals, polygons, coordinate geometry रहता है। देन आपका ट्रिग्नोमेट्री, हाइट एंड डिस्टेंस ये भी आ जाता है। एल्जेब्रा में अगर आप देखोगे तो linear equation, quadratic equation, high order equation, concept of root, special equation, integral solution, maximum minima, inequality, log, ये सारे टॉपिक्स रहेंगे। मॉडर्न मैथ्स की अगर हम लोग बात करें तो set theory, Venn diagram, sequence and series, APGP, permutation and combination, probability and function, ये आपके मेजरली टॉपिक डोमिनेट करते हैं। अब अगर हम बात करें LRDI की, तो CAT एग्जाम की अगर हम बात करूं तो आपके ये दो मॉड्यूल्स इंपॉर्टेंट है जिसमें से सारा पेपर बनता है, advance LR and data interpretation. Advance LR में आपका linear arrangement, complex arrangement, circular arrangement, then logical games, games and tournament, critical path, numeric logic, then आपके सामने Venn diagrams, DI based LR, LR based DI, awkward puzzles, ये सारे टॉपिक रहेंगे। डीआई की अगर हम लोग बात करें तो tables and caselet, missing tables, charts and diagrams, then data sufficiency को मिक्स करके आपके क्वेश्चन बनते हैं, देन आपका quant based DI, LR based DI, ये सारी चीजें आपको करनी है। अगर मैं नॉन CAT एग्जाम्स की बात करूं तो वहां पे आपको मॉड्यूल टू एंड मॉड्यूल थ्री तो करना ही है, इसके अलावा मॉड्यूल वन एंड मॉड्यूल फोर भी करना है। अगर आप बात करते हो स्नैप की, आप बात करते हो सीमैट की, एनमैट की, वहां पे आपका Basic LR जैसे alphabet test, blood relation, calendar, clock, coding decoding, direction cubes, ये सारे टॉपिक भी पूछे जाते हैं। अगर मैं बात करूं उसके बाद Verbal सेक्शन की, तो Verbal सेक्शन में अगर हम सबसे पहले CAT की बात करें तो module two which is verbal ability, reading comprehension and आपका क्रिटिकल रीजनिंग, ये तीन सेक्शन इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि भाई यही चीजें आपसे पूछी जाती है। आरसी सबसे ज्यादा आता है जिसमें आपके डिफरेंट टाइप के RC, idea based RC, specific detail based RC, inference based RC, application based RC, tones क्या होती है, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। आरसी में क्योंकि क्रिटिकल रीजनिंग का भी यूज होता है इसलिए आपको ये वाला मॉड्यूल भी पढ़ना होता है, क्योंकि वहां पे आपसे पूछा जाता है कौन सा स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट है, कौन सा वीक आर्ग्यूमेंट है, इंप्लिसिट स्टेटमेंट क्या है, इससे इन्फ्रेंस क्या निकलता है, तो ये टॉपिक आपको पढ़ना होता है। Verbal एबिलिटी आपको करना है क्योंकि इसके आपके क्वेश्चन काफी सारे बनते हैं, parajumble, para summary, fill in the blanks, odd one out, तो ये चीज आप करोगे। अगर मैं नॉन CAT एग्जाम्स की बात करूं तो वहां पे आपका वोकैबुलरी और ग्रामर भी पूछा जाता है। CAT एग्जाम में वोकैबुलरी और ग्रामर नहीं आता है। इसके बाद अगर हम बात करें जीके की, जीके आपका हर एक एग्जाम में नहीं आता है, आईएफटी के एग्जाम में आता है, सीमैट में आता है, जैट में आता है, एंड then आपका टेस्ट में आता है। ये चार एग्जाम्स में आपका जीके पूछा जाता है। और जीके का जो सिलेबस है तीन मॉड्यूल्स में डिवाइडेड है, static GK, current GK and business awareness. Static GK की अगर हम लोग बात करें तो वो वाली जीके जो कभी चेंज नहीं होती, history, polity, geography, art and culture, physics, chemistry, then आपके books and authors, awards, world history, invention, discoveries. Current GK में आपको क्या करना है, लास्ट वन ईयर की, लास्ट वन ईयर की जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हुई हैं, जो भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हुए हैं, जो भी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज है, इंपॉर्टेंट न्यूज है, इंपॉर्टेंट मर्जर एक्विजिशन, वो सारी चीजें आपको करनी है। Business Awareness में जो भी आपके लास्ट वन ईयर में बिजनेस वर्ल्ड से न्यूज है, कोई नया सीईओ बना है, किसी प्रोडक्ट को किसी ने एक्वायर करा है, कौन सा किसका सब्सिडरी है, पेरेंट कंपनी कौन है, वो सारी चीजें आपकी यहाँ पे आ जाती है। तो I hope आपको एक कंप्लीट क्लैरिटी सिलेबस के ऊपर मिल गई। अब क्वेश्चन निकल के आता है, सर इसको कंप्लीट कैसे करें, किस तरह से हमें अपनी पढ़ाई को प्रोसीड करना है। तो Quants की अगर हम लोग बात करें तो फोर स्टेप प्रोसेस है। सबसे पहला जैसे मैंने बताया, बिल्ड your basics. Target बना लो कि सर मुझे 60 डेज में, मुझे 90 डेज में अपना पूरा सिलेबस एक बार फिनिश कर देना है। अगर आप खुद कर सकते हो वेल एंड गुड है। हम जिस तरह से पढ़ाने वाले हैं 18 February से मेरा जो नया batch स्टार्ट हो रहा है Live class का, उसमें मैं आपको बताऊंगा किस तरह से हम लोग आपकी तैयारी कराने वाले हैं। लेकिन अभी आप ये समझो कि जब आप preparation कर रहे हो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। आपका अप्रोच है step one, build your basics. आपको सबसे पहले अपने फंडामेंटल्स डेवलप करने हैं, then हर एक टॉपिक में 100 क्वेश्चंस करने हैं। वीक के एंड में जो भी आपने टॉपिक किया है उसका टॉपिक वाइज टेस्ट दो, उसमें टाइमर लगा के टेस्ट दो ताकि आपको यह पता चल पाए कि आप टाइमर के साथ कंफर्टेबल हो। एंड then आप देखो आपको डिफरेंट अप्रोचेस क्या यूज करनी थी। जब आप उस टेस्ट का एनालिसिस कर रहे हो, ये देखो क्या यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन मेथड लग सकता था, क्या ऑप्शन पुट करके मैं जल्दी आंसर निकाल सकता था, किसी ऑप्शन को एलिमिनेट करके क्या मैं आंसर तक पहुंच पा रहा था। ये सब चीजें आपको यहाँ पे टाइम कम करने में हेल्प करेगी। Then step to है LRDI. LRDI में भी आपको सबसे पहले बेसिक बिल्ड करना, आपको पता होना चाहिए अरेंजमेंट में क्या-क्या चीजें होती हैं। गेम्स एंड टूर्नामेंट कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए भाई नॉकआउट टूर्नामेंट क्या होता है, राउंड रॉबिन क्या होता है। क्रिटिकल पाथ जब आप कर रहे हो तो पता होना चाहिए शेड्यूल कैसे करते हैं, किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करना है। जब आपके फंडामेंटल्स डेवलप हो जाए, हर एक टॉपिक पे दो सेट, दो सेट आप डेली प्रैक्टिस करो। आज आपने लीनियर अरेंजमेंट किया उसके दो सेट लगा लो, कल आपने सर्कुलर अरेंजमेंट किया उसके दो सेट लगा लो, फिर नेक्स्ट डे एक एलआर का कर लो, एक डीआई का सेट कर लो। डेली हैबिट डाल लो कि मॉर्निंग में उठते ही दो सेट आपको LRDI के करने हैं। एक चीज ध्यान रखना, कभी भी डायरेक्ट सॉल्यूशन मत देखना, जो भी क्वेश्चन है उसमें टाइम लगाना। हर एक क्वेश्चन में स्टार्टिंग में आपको 30 मिनट्स, 40 मिनट, 50 मिनट्स लग सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। आप कोशिश करो खुद से अप्रोच करने की। जब आप खुद से करोगे ना तो आपका ब्रेन डेवलप होगा, आप समझ पाओगे ये वाला सेट ऐसे अप्रोच करते हैं, फिर धीरे धीरे ऑटोमेटिकली टाइम कम हो जाएगा। LRDI बच्चों को बहुत ज्यादा डिफिकल्ट लगता है क्योंकि वो डायरेक्टली सॉल्यूशन देखते हैं और उससे उनकी लर्निंग नहीं हो पाती। तो ये चीज आप स्पेसिफिकली जरूर ध्यान रखना। स्टेप थ्री है पास्ट फाइव ईयर के पेपर करने ही करने, CAT 17 से लेकर 22 तक हर एक क्वेश्चन LRDI का लगा देना, ताकि भाई आपको ये पता चल पाए एग्जाम कंडीशंस में किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी टॉपिक्स होते हैं जो कहीं से रिलेटेड ही नहीं है। Then आपका स्टेप फोर आता है टाइमर बेस्ड टेस्ट। यहां पे आपको टाइमर बेस्ड टेस्ट लगाने हैं ताकि आप ये देख पाओ कौन से वो दो सेट है, कौन से वो तीन सेट है जो एक्चुअल एग्जाम कंडीशन में आप कर सकते हो। Verbal की अगर हम लोग बात करें तो अगेन आपको बेसिक्स बिल्ड करने आपको पता होना चाहिए इन्फ्रेंस का मतलब क्या होता है, पैरा समरी का क्या लॉजिक होते हैं, किस तरह से आप पैरा कंप्लीशन को डील करते हो, फिल इन द ब्लैंक्स कैसे करे जाते हैं। उसके बाद न्यूज़पेपर रीडिंग स्टार्ट कर दो। तीन न्यूज़पेपर आपको रिकमेंड कर रहा हूं, या तो मिंट या इंडियन एक्सप्रेस या फिर भाई आप पढ़ सकते हो हिंदू। इन तीनों में से जो न्यूज़पेपर आपको अच्छा लगे उसको रीड करना स्टार्ट कर दो। इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी जाके आप एक अच्छे MBA कॉलेज में जा पाओगे। जब आप न्यूज़पेपर रीडिंग करोगे तो ऑटोमेटिकली आपकी रीडिंग स्पीड बेटर होगी, आपकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स बेटर होंगी, आप नए नए वोकैबुलरी के वर्ड सीखोगे, तो बहुत सारे एग्जाम के लिए आप रेडी होते चले जा रहे हो। एंड then आप डेली की एक हैबिट बना लो, वन आरसी आपको करना ही करना है, डेली वन आरसी आपको करना ही है। जब आप डेली वन आरसी की हैबिट डालोगे तो एग्जाम तक आप सोचो आपके पास 300 के आसपास डेज हैं, आप भाई इतने आरसी सॉल्व कर लोगे कि ऑटोमेटिकली हर एक टॉपिक से आपको एक्सपोजर मिल जाएगा। देन अगेन भाई वीकली लेवल पर जितने टॉपिक्स पढ़े हैं उनका टाइमर बेस्ड टेस्ट आपको लगाना है। तो ये तो मैंने आपको प्लान बता दिया आपको किस तरह से हर एक सब्जेक्ट को अप्रोच करना है। अपनी preparation को चार फेजेस में डिवाइड कर लो। फेज वन है understanding of concept, practice of each concept, building speed and mocks and analysis, जिसके हम बार बार बात कर रहे हैं, क्योंकि ये अगर आपने फेजेस फॉलो कर लिया, इस पैटर्न को फॉलो कर लिया तो बहुत अच्छे से अपने एग्जाम के लिए आगे जाने वाले हो। ठीक है, इसके बाद अगर हम लोग देखें किस तरह से हम आपकी तैयारी करा सकते हैं, किस तरह से हम आपकी preparation करा सकते हैं, मैंने आपको पूरा सिलेबस, एनालिसिस, हर एक चीज आपको समझाई है। ऑलरेडी हमारे Live classes के दो बैचेस चल रहे हैं। ड्रीम batch स्टार्ट हुआ था दिसंबर में, फाउंडेशन batch स्टार्ट हुआ था जनवरी में, अब हमारा थर्ड batch आ रहा है Achievers batch. ये batch स्टार्ट हो रहा है एटीन्थ ऑफ February से, जो एक Live classes batch है जिसमें आपको एक एक चीज बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक Live क्लास के अंदर पढ़ाई जाएगी। ये batch एटीन February से स्टार्ट हो रहा है और थर्टीएथ नवंबर तक चलेगा। इसमें आपकी पूरी की पूरी Live क्लासेस होंगी, आपका सिलेबस दो से तीन बार करा दिया जाएगा। आपका पैटर्न कैसे रहेगा, every Monday, Wednesday, Friday nine to eleven PM आपकी क्लास होगी, लेकिन फर्स्ट मंथ मतलब एटीन्थ February से अराउंड फिफ्टींथ मार्च तक आपकी डेली क्लास होगी। ठीक है, ताकि आप उस रिदम में आ जाओ, आपको पढ़ने की हैबिट बन जाए। जब आपकी वन मंथ डेली क्लास होगी तो ऑटोमेटिकली आपको जो ब्रेन है, आपका जो माइंड एकदम सही डायरेक्शन में आप बिल्कुल फोकस्ड हो जाओगे। उसके बाद आपकी ऑल्टरनेटिव क्लासेस चलती रहेंगी। ठीक है, आपको हर क्लास का डेली असाइनमेंट्स मिलेंगे। जो भी क्लास खत्म होगी, इजी, मॉडरेट, एडवांस, आपको तीन असाइनमेंट्स मिला करेंगे, उनको आप सॉल्व करोगे, उनके वीडियो सॉल्यूशन देखोगे, कोई डाउट है तो डाउट फोरम में पोस्ट करोगे, एंड इस तरह से आप बहुत ही स्ट्रक्चर्ड तरीके से अपनी पढ़ाई को कर पाओगे। इसके साथ ही आपके घर पे इलेवन बुक्स है जो घर पे कोरियर होंगे, कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपके घर पे आएगा। तो जैसे आप एडमिशन लोगे विद इन फाइव सेवन डेज आपके घर पे पूरी की पूरी आपकी MBA किट आ जाएगी। हम जो आपका सिलेबस है वो आपका अगस्त में खत्म करा देते हैं। उसके बाद वन मंथ की स्पेशल वर्कशॉप होती है अक्टूबर नवंबर में, जिसमें हम most important most trending questions आपको प्रैक्टिस कराते हैं। तो इस तरह से आपका सिलेबस एक बार फिर से हो जाता है, फिर आपको रिवीजन वीडियोस दी जाती है, फिर उसमें एक बार और सिलेबस हो जाता है। तो वेल स्ट्रक्चर्ड तरीके से आपका पूरा का पूरा करिकुलम कंप्लीट कराया जाता है। देन आपको हर एक क्लास की रिकॉर्डिंग मिलेगी। कोई भी क्लास मिस हो गई, आप किसी क्लास को वापस देखना चाहते हो, सारी क्लासेस आपके पोर्टल पे अपलोडेड रहती हैं, आप उनको देख सकते हो, समझ सकते हो। 24/7 आपके पास डाउट फोरम रहता है। जो भी बच्चे ज्वाइन करते हैं, आपको कहीं पे भी डाउट आ रहा पोस्ट कर दो, हमारे जो डाउट फैकल्टीज आपके साथ भाई आपके डाउट्स को रिजॉल्व करते हैं। हर बच्चे का एक इंडिविजुअल पोर्टल होता है, हर एक बच्चा इंडिविजुअल तरीके से अपने पोर्टल को डील करता है, जहां पे आपके टॉपिक टेस्ट होते हैं, सेक्शनल टेस्ट होते हैं, फुल लेंथ मॉक्स होते हैं, हर एक चीज का एनालिसिस चलता रहता है। हमारा जो फोकस है वो CAT पे भी है। इसके अलावा non CAT exams, IFT, XAT, NMAT, SNAP, CMAT, TISSNET, CT, SRCC, हर एक एग्जाम की तैयारी हम लोग आपको कराते रहते हैं। जीडीपी वैट के वीडियो लेक्चर्स भी आपको मिलते हैं। जब आपका पूरा सिलेबस फिनिश हो जाता है तो इन वीडियो लेक्चर से आप अपने पूरे के पूरे जीडीपी वैट को भी कंप्लीट कर सकते हो। एक कंप्लीट एक्शन प्लान हम आपको प्रोवाइड करते हैं 300 डेज का, CAT के एग्जाम को कैसे क्रैक करना है, उसके अलावा जो अदर एग्जाम्स हैं उनका एक्शन प्लान आपके साथ होता है, ताकि हर एक एग्जाम को लेके आपका भाई जो स्ट्रक्चर है वो बना रहे, ठीक है। तो भाई टोटल जो इस batch का फीस है that is rupees twenty seven thousand five hundred, जिसमें आपकी online live classes, आपको वीडियो रिकॉर्डिंग्स, आपके सामने फिजिकल बुक्स, आपका portal, all India national level mocks, daily assignments, उनका एनालिसिस, डाउट फोरम, हर एक चीज आपके इस batch में इंक्लूडेड है। अगर आप भाई जानना चाहते हो भाई किस तरह के हमारे रिजल्ट्स रहे हैं, अभी आपको आगे रिजल्ट दिखाने वाला हूं, बच्चों ने कितना अच्छा परफॉर्म किया है। लेकिन एक बात ध्यान रखना कि अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हो तभी आप यहां से रिजल्ट निकाल पाओगे। भाई हम लोग आपके साथ मेहनत करेंगे, हम आपको बेस्ट टू बेस्ट पढ़ा सकते हैं, आपको कंटेंट दे सकते हैं, आपको टेस्ट दे सकते हैं, आपको एनालिसिस करा सकते हैं, बट अगर आप खुद ही नहीं पढ़ोगे, आप वो सेल्फ स्टडी का एलिमेंट ऐड ही नहीं करोगे, तो भाई आपको दुनिया में कोई भी टीचर कोई भी एग्जाम क्रैक नहीं करा सकता। तो भाई पॉइंट यही है कि एक साल की तपस्या है, माइंड फ्रेम कर लो कि सर मैं एक साल तपस्या करने के लिए रेडी हूं, मैं एक साल वो एफर्ट डालने के लिए तैयार हूं जिसकी रिक्वायरमेंट है, ताकि मैं अपने ड्रीम MBA कॉलेज में पहुंच पाऊं। एंड बुक्स अगर मैं आपको दिखाऊं तो इस तरह की आपके सामने बुक्स हैं जो आपको मिलेंगी, स्मार्ट बुक्स सारी की सारी रहती हैं। एंड इनको स्मार्ट इसीलिए हम लोग बोल रहे हैं क्योंकि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है, आपको कुछ नहीं करना, Studybuzz की ऐप ओपन करनी है, क्वेश्चन को स्कैन करना है, वो आंसर आपके सामने ओपन हो जाएगा। पोर्टल कब तक वैलिड रहेगा? थर्टी फर्स्ट मार्च तक। भाई आपकी क्लासेस थर्टी नवंबर को फिनिश हो जाएंगी, लेकिन आपका जो पोर्टल है वो थर्टी फर्स्ट मार्च तक वैलिड रहेगा। मतलब सारी रिकॉर्डिंग्स आपके सामने रहेंगी, ताकि जो भी आपके अदर एग्जाम से जो आप अपीयर कर रहे हो उसके लिए आप यहाँ पे मॉक दे पाओ, अपने वीडियो रिकॉर्डिंग्स को एक्सेस कर पाओ, अपने असाइनमेंट्स कर पाओ। तो इस तरह से जो पोर्टल है थर्टी फर्स्ट मार्च तक आपके सामने वैलिड रहेगा। टॉपिक वाइज टेस्ट तो आपको मिलेंगे ही, वीकली आपको जीके का टेस्ट मिलेगा, करंट अफेयर्स का, इसके साथ ही कितने number of full length mocks मिलेंगे वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। 25 CAT, 20 SNAP, then XAT के अराउंड 15, then 7 IFT, NMAT के अडेप्टिव मॉक्स। तो हर एक एग्जाम बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पे आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। कौन कौन आपको पढ़ाने वाला है भाई, मैं आपकी मेजरली सारी क्लासेस लूंगा, आपका क्वांट, आपका एलआर, आपका डीआई, आपका जीके, ये सेक्शन मैं आपका हैंडल करूंगा। इसके बाद जो अनुभव सर है आपका पूरा का पूरा Verbal सेक्शन हैंडल करेंगे। तो बहुत सालों से हम लोग यहाँ पे preparation करा रहे हैं, आपने देखा है one of the biggest platform हमारा MBA का है और काफी सारे बच्चे हर साल यहाँ से तैयारी करते हैं। लेकिन मैं आपको क्या रिकमेंड करूंगा कि आप डेमो लेक्चर्स पहले देखो, आप खुद से पढ़ो हमारे लेक्चर्स, आपको पता तो चले हम लोग कैसे पढ़ाते हैं। हो सकता है आपको समझ ही नहीं आए, अगर आपको समझ में आता है तो हमारी क्लासेस को ज्वाइन करो। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको डेमो लेक्चर्स दे रहा हूं, डेमो लेक्चर्स में मैंने एक्चुअल लाइव क्लासेस के ही रिकॉर्डिंग्स अपलोड कर दिए हैं, वहां पे आप देखो, समझो एंड बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं उनके भी रिवीजन वीडियोस हैं, वहां पे आपको क्लैरिटी मिल पाएगी कि हमारा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। इस तरह से हमारा पूरा पूरा टीचिंग मैकेनिज्म रहता है। यहाँ पे व्हाइट बोर्ड रहता है, टीचर आपको यहाँ पे दिखते रहते हैं और यहाँ पे आपकी क्लास कॉन्वर्जेशन होती है। अगर आपको कोई भी डाउट है आप चैट में डायरेक्टली अपने टीचर से पूछ सकते हो। इस तरह का एक्शन प्लान रहेगा। 18 February को हम लोग स्टार्ट करेंगे, 31 जुलाई तक आपका मेजरली सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। हर एक टॉपिक बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक क्लास में करोगे, उन्हीं सारे टॉपिक के आप टॉपिक वाइज टेस्ट भी करोगे, बुक से भी सॉल्व करोगे एंड then आपकी रिवीजन वर्कशॉप होगी। तो आप खुद देख पा रहे हो, एक बार आप टॉपिक क्लास में कर रहे हो, then second time आप बुक से सॉल्व कर रहे हो, थर्ड टाइम आप उनके timer based easy moderate advance test लगा रहे हो, फिर आप फोर्थ टाइम हमारे साथ रिवीजन वर्कशॉप में सारे टॉपिक करोगे। तो हर एक टॉपिक जब 4 से 5 बार हो गया है तो डेफिनेटली आपकी कमांड तो बन ही जाएगी। एंड then आप दिसंबर से February तक अपने एग्जाम्स को अपीयर करोगे एंड February मार्च में अपने जीडीपी वैट के प्रोसेस को कंप्लीट करोगे। एक्शन प्लान इस तरह का रहेगा। अगर आप भाई सिर्फ पढ़ने का माइंडसेट लेके आ रहे हो, सर मुझे एग्जाम क्रैक करना है, मेहनत में मैं कोई कमी नहीं रखूंगा, तो भाई यहां पे आपको बिल्कुल राइट प्लेटफॉर्म मिल रहा है जहां पे हर दिन आपको क्या पढ़ना है, कौन सा असाइनमेंट है, कौन सी क्लास है, कौन सा टॉपिक होना है, इतनी ज्यादा क्लैरिटी के साथ आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा एंड आप वेल प्रिपेयर्ड अपने एग्जाम के लिए होते चले जाओगे। और यही रीजन है आज की डेट में हमारे भाई पूरी कंट्री में one of the best CAT और MBA results आ रहे हैं। हमारे इंस्टीट्यूट में बच्चे अपने dream college IIM Ahmedabad, FMS, IIM Bangalore, Calcutta, IFT, XLRI, NMAT, dream college में पढ़ाई कर रहे हैं। आप देख सकते हो CAT 22 की अगर मैं बात करूं तो जयदीप का 99.80 परसेंटाइल आया है। माइलस्टोन batch का ये बच्चा रहा है Live class का। I owe my score to Saurabh sir who help throughout night class and case study. The most helpful part in my journey is revision workshop which turned around my preparation. Then उसके बाद अगर आप देखोगे तो सिद्धार्थ अग्रवाल 99.47 परसेंटाइल इस बच्चों का आया है। Workshop help me to keep myself on track and in continuity when I needed it the most. Then अगर आप देखोगे सुनिष्ठा अरोड़ा 99.29, ये बच्ची खुद Achievers batch की स्टूडेंट रही है और इस बच्चे ने क्या बोला है, joining Studybuzz has itself been a big turning point in my life. The institute gave me the confidence I can crack crack exam by giving my 200%। इसी तरह के रिजल्ट हर साल हमारे यहां से निकल रहे हैं। 99.60 परसेंटाइल, 99.56, 99.31, 99.16, 99.0, इस तरह के बच्चे आते हैं। आदित्य गर्ग 99.92, then 99.32, काफी सारे बच्चे हैं जो भाई अपने ड्रीम स्कोर को अचीव कर रहे हैं एंड आज की डेट में अपने ड्रीम इंस्टीट्यूट्स में पढ़ाई कर रहे हैं। उसके अलावा अगर आप देखोगे बहुत सारे 98 परसेंटाइलर्स हैं, then 98.83, then उसका 98.58, then 98.5, 98.49, 98.49, तो इसी तरह के रिजल्ट्स आपके भी आ सकते हैं। बट एक ही कंडीशन है कि आपको मेहनत करनी है, आपको यार एफर्ट डालना है। अगर आप एफर्ट डालने के लिए रेडी हो, आप वो मेहनत करने के लिए तैयार हो, एक साल अपने डिवोट करने के लिए तैयार हो, तो आप अपने ड्रीम स्कोर को अचीव डेफिनेटली कर सकते हो। CAT के अलावा इसी तरह के रिजल्ट हर साल हमारे जैट में, एनमैट में, स्नैप में, हर एक एग्जाम में यही स्कोर्स हम लोग रेप्लिकेट कर रहे हैं। ईयर ऑन ईयर काफी सारे बच्चे अपने ड्रीम कॉलेज में जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको यह भी बताऊंगा, ऐसा कभी नहीं होता कि एक batch के सारे बच्चों का ड्रीम स्कोर आ जाए, कुछ बच्चे स्कोर नहीं भी कर पाते। लेकिन भाई आपको यह समझना है कि अगर आप मेहनत करने के लिए तैयार हो तो टीचर अपनी तरफ से पूरा एफर्ट लगाएगा, जो भाई अब गैप बचेगा वो बचेगा आपका एफर्ट। तो अगर आप ये प्रॉमिस करते हो सर मैं वन ईयर का कमिटमेंट आपको देता हूं, कितनी भी मेहनत करा लो, एक एक क्लास में लाइव अटेंड करूंगा, मैं आप जो असाइनमेंट बता रहे हो उतने कर लूंगा, तो उतना करने के बाद आप भाई कोई भी एंट्रेंस एग्जाम को बेस्ट ऑफ बेस्ट स्कोर से क्रैक कर पाओगे। तो I hope आपको इस वीडियो ने कंप्लीट क्लैरिटी दे दी है। अगर आपको डेमो क्लास देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सारे के सारे लिंक्स प्रेजेंट है। batch स्टार्ट हो रहा है एटीन्थ ऑफ February से, तो आप भाई अपनी कोचिंग को स्टार्ट कर सकते हो। एंड इसके अलावा कोई और डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप भाई यहाँ पे इस नंबर पे whatsapp कर सकते हो, double nine five eight nine three double seven zero five पे आपको हमारी जो टीम है वो असिस्ट करेगी, हेल्प करेगी कि किस तरीके से आप इन एग्जाम्स की तैयारी करके अपने ड्रीम MBA कॉलेज में पहुंच सकते हो। अगर आप फ्रेशर हो तो भाई मैंने अभी रिसेंटली बहुत सारे ऐसे इंटरव्यूज लिए हैं जहां पे आपने देखा होगा कि भाई फ्रेशर स्टूडेंट है और इसी साल 99.6 परसेंटाइल उस बच्चे ने स्कोर किया, 99.5 उस बच्चे ने स्कोर किया है। और अगर आपका ईयर ड्रॉप है तो आपने इंटरव्यूज देखे होंगे, सुनिष्ठा का इंटरव्यू देखा होगा, राजेश का इंटरव्यू देखा होगा, जहां पे भाई बच्चों ने 78 से 99 स्कोर करा है, 40 से 99 स्कोर अचीव किया है। तो आप भी भाई ये सब चीजें अचीव कर सकते हो, बस एक साल का एफर्ट आपको डालना है। अगर आपको कोई भी बच्चे का इंटरव्यू देखना है, चैनल पे स्कैन कर लो, टॉपर स्टॉक के नाम से मैंने प्लेलिस्ट भी बना रखी है, वहां पे जाके देखो, काफी ज्यादा इंस्पिरेशन मिलेगी एंड आप अपने ड्रीम स्कोर के लिए preparation करना स्टार्ट कर दो। So all the very best, thank you so much and take care.